कोई
स्कूले से मास्टर साहब को बंदूक दिखा के उठा के लेके चला गया।
बंदूक दिखा करके के ले जाएगा। शादी करने में बंदूक कहीं दिखाया जाता है।
लोग बोल रहे हैं, मास्टर साहब खुद बोल रहे हैं कि बंदूक दिखाया गया।
वो मास्टर साहब के सिखाया गया है।
मास्टर साहब कुछ भी बोल सकते
मास्टर साहब को सिखाया गया है।
हाँ उनके लोग सब परिजन सब सिखाया है जे बंदूक राइफल मार दंगा कर करके ले गया।
शादी ब्याह तो होता है, आपका भी शादी ब्याह हुआ होगा, लेकिन इसे पकड़ के बिना
हम हमको भी तो पकड़िए के कर दिया, रख लिए, हो गया, बात खत्म कर दी।
आपका भी पकड़ के शादी हुआ है।
हाँ तो बिल्कुल हुआ है। अब मान लीजिए कोई पकड़ लिया, हमको जान थोड़ा ही मार दिया जो हमको दुख होगा। शादी कर दिया, खुश हैं खुश हैं।
खुश थे, शादी हुआ था, शादी हुआ, खुश हैं।
हाँ खुश हैं। सोच है, हमको तो शादी हो गया तो हम अपना एक्सेप्ट कर लिए।
आपके हिसाब से ठीक हुआ।
अपना अपना सोच होता है। दहेज के लिए दबाव है और कुछ नहीं है। सारा इलाका पातेपुर प्रखंड में लगभग लगभग बुझिए जो बीस परसेंट रउआ शादी होता है। पैसा जेबी में जाएगा, शांत हो जाएगा, नहीं मिलेगा तो शादी खराब है,
तो मतलब कह रहे हैं कि जैसे ही पैसा पैसा जैसे ही दिया जाएगा सारा मामला ठंडा पड़ जाएगा, केस भी वापस हो जाएगा।
सारा मामला ठंडा, केस भी वापस।
bihar से एक खबर आप सुनते आ रहे होंगे कि एक गांव के किसी युवक को पकड़ा हुआ bihar का शिकार होना पड़ गया, लेकिन कौन था वो युवक आज वो आपको बताते हैं। आज उसी रेपुरा गांव में पहुंचे हैं और जरा हमारे पीछे देख लीजिए, वही स्कूल है जिस गांव के, जिस गांव के एक शिक्षक को पकड़ के उसकी शादी उसके मर्जी के खिलाफ कर दी गई है। बाकी तमाम लोग हैं यहाँ पर, लोग तो बच रहे हैं लेकिन फिर भी बात करने का प्रयास करेंगे। हटो, क्या नाम है?
अशोक राय।
इधर आ जाइए आप, आप इधर आइए। अशोक राय इसी गांव के रहने वाले हैं आप?
हाँ, बगल के हैं।
अच्छा, आपके गांव के एक स्कूल में सरकारी मास्टर साहब आए थे और उनको पकड़ के जबरन उनका शादी करवा दिया गया, पता है?
सुने हैं।
सुने हैं?
हम्म।
क्या लगता है सही हुआ है या गलत हुआ है ये?
ऐसा तो दुनिया में होबे करता है, कोनो नया बात थोड़ा ही है, शादी ब्याह होते रहता है।
पहले से भी सुनते हैं। शादी ब्याह तो होता है, आपका भी शादी ब्याह हुआ होगा, लेकिन इसे पकड़ के बिना
हम हमको भी तो पकड़िए के कर दिया, रख लिए, हो गया, बात खत्म कर दी।
आपका भी पकड़ के शादी हुआ है?
हाँ तो बिल्कुल हुआ है।
अरे तो उस समय दुख नहीं हुआ कि भाई अच्छी लड़की खोजते खुद से खोजते तो?
अब मान लीजिए कोई पकड़ लिया, हमको जान थोड़ा ही मार दिया जो हमको दुख होगा। शादी कर दिया, खुश हैं, खुश हैं।
खुश थे, शादी हुआ था, शादी हुआ, खुश हैं।
हाँ खुश हैं।
अब देखिए एक ऐसी जोड़ी भी यहाँ पर मिल गई है जिनका पकड़ हुआ शादी हुआ था, इसी गांव के हैं और इसी गांव से ये खबर सामने आई है और ये कह रहे हैं कि हम तो भाई खुश हैं, हमारा शादी हुआ था। कितने वर्ष हो गया शादी हुए?
हमारा 2002 में शादी हुआ था जी।
2002 में। तो उस समय तो दूसरा जमाना था ना। क्या करते हैं आप?
खेती करते हैं।
खेती करते हैं। ये तो भाई पैसा लगा करके पढ़ लिख करके अपने घर परिवार को संभाल रहे थे। इनकी अभी दो दो बहनें हैं, शादी करने के लिए उससे पहले इनको वैवाहिक जीवन में बांध दिया गया, तो कहीं ना कहीं दिमाग पे ऊपर, इनके सर के ऊपर तो ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, तो उस हिसाब से नहीं लगता कि गलत हुआ इनके साथ?
इनके साथ गलत हुआ तो, तो इनका सोच है, हमको तो शादी हो गया तो हम अपना एक्सेप्ट कर लिए।
आपके हिसाब से ठीक हुआ, आपके हिसाब से ठीक हुआ,
अपना अपना सोच होता है, इसको ठीक कहिए या गलत कहिए, जो भी कहिए, लेकिन जिसके ऊपर पड़ता है वही ना करता है, समझ सकता है।
वही समझ सकता है।
अब हमको शादी हो गया, हम एक्सेप्ट कर लिए।
बहुत आ, जी,
अब देखे कि प्रतिष्ठा मेरे पास है तो प्रतिष्ठा है तो एक्सेप्ट कर लिए।
जिस जिसको नहीं करना है वो नहीं करेगा। चलिए अब देखिए इसी गांव से वो खबर सामने आई थी और बता दें कि यहाँ जो लड़की का परिवार है, बताया जा रहा है कि वो ताला मार करके यहाँ से निकल गई हैं, यहाँ पर कोई भी देखने को नहीं मिल रहा है और गांव के तमाम लोग हैं। क्या नाम है चाचा? क्या नाम है? गुटको आप फेंक दीजिए।
हमारा नाम से क्या बात है?
बताइए। नहीं, हम मार तो नहीं रहे हैं आपको जानते हैं, आप नाम बताइए। अच्छा नाम छोड़िए, इस गांव में पकड़ुआ शादी हुआ है, पता है?
अरे हम पता है जो पकड़ुआ शादी है स्कूल से तो कोई
स्कूले से मास्टर साहब को बंदूक दिखा के उठा के लेके चला गया।
बंदूक दिखा करके खेले जाएगा। शादी करने में बंदूक कहीं दिखाया जाता है?
लोग बोल रहे हैं, मास्टर साहब खुद बोल रहे हैं कि बंदूक दिखाया गया उनको।
वो मास्टर साहब के सिखाया गया है।
मास्टर साहब कुछ नहीं बोल सकते।
मास्टर साहब को सिखाया गया है।
हाँ उनके लोग सब सिख परिजन सब सिखाया है जे बंदूक राइफल मार दंगा क करके ले गया केनाहू जे केस बने जो लोग को परेशान करे।
अच्छा, तो मास्टर साहब को बिना बात का ही ना परेशान किया गया, उठा के भी मतलब में उनके मर्जी के खिलाफ शादी।
अरे अब देखिए अब हो सकता है जो उनको पसंद रहा होगा शादी करने के लिए, ये अच्छा लड़का है करेंगे शादी।
अच्छा, ये भी कह रहे हैं आप कि कहीं अपने मर्जी से भी गए होंगे, मतलब अपने मर्जी से भी मास्टर साहब जा सकते थे।
हो सकता है बहुत लड़का किया है ऐसा मर्जी से।
अच्छा
सामने एक महीना पहले महे गांव में वहाँ पर हुआ है, वो लड़का अपने से जा कर के शादी लड़की पसंद करके किया है।
अच्छा, मतलब अब देखिए दो तरफ की बात आ रही है और दोनों पक्ष को सुनना जरूरी है, कोई भी सही हो सकता है। कुछ लोग कह रहे हैं कि मास्टर साहब सही है, मास्टर साहब के ये इलाके के लोग कह रहे हैं कि मास्टर साहब सही है, गलत हुआ है उनके साथ। लेकिन यहाँ ये कह रहे हैं कि कुछ भी हो सकता है, लड़की वालों ने अगर ज़बरदस्ती शादी की तो ये भाई साहब बताते हैं कि मेरी भी शादी पकड़ुआ ब्याह ही हुई थी और हमने एक्सेप्ट किया, प्रतिष्ठा मान करके एक्सेप्ट किया। और ये बता रहे हैं कि हो सकता है कि मास्टर साहब अपनी मर्जी से ही शादी किए हों और बाद में जा करके उनके घर परिवार के दबाव में आकर के बयान बदल रहे हैं।
हो हाँ हो सकता है।
बिल्कुल, चाचा हैं, बुजुर्ग हैं, क्या चाचा सही हुआ है मास्टर साहब के साथ कि गलत हुआ है?
हमरा सबके लेल तऽ सही भेलै लेकिन हुनका लेल गलती है जे समाज घरके लोक सब हुनका दबाव कैले एतने बात है आर कथी है।
खाली दहेज के लिए दबाव है और कोई बात नहीं है, सब दहेज के लिए दबाव है और कुछ नहीं है।
अच्छा, क्या लगता है मास्टर साहब क्या कह रहे हैं?
सारा इलाका पातेपुर प्रखंड में लगभग लगभग बुझिए जो बीस परसेंट रउआ शादी होता है। पैसा जेबी में जाएगा, शांत हो जाएगा, नहीं मिलेगा तो शादी खराब है,
तो मतलब कह रहे हैं कि जैसे ही पैसा पैसा जैसे ही दिया जाएगा सारा मामला ठंडा पड़ जाएगा, केस भी वापस हो जाएगा।
सारा मामला ठंडा, केस भी वापस।
तो कहा जा सकता है कि मास्टर साहब ये सब बस पैसे के लिए कर रहे हैं ऐसे,
ये बात हम नहीं बता सकते मास्टर साहब ऐसे कर रहे हैं, लेकिन अंदाज है, अनुमान है,
लेकिन अनुमान लगा रहे हैं आप, अनु, अनुमान है। तो आप कह रहे हैं कि हो सकता है कि जैसे ही पैसा उनके पॉकेट में जाए तो पूरा मैटर मैनेज हो जाएगा, हो सकता है। तो चलिए, अब दोनों पक्षों का बयान आपने सुना, ये उसी गांव के लड़की पक्ष के गांव के लोग हैं और क्या कुछ कह रहे हैं आपने सुना।
हाँ हो सकता है।
लेकिन आप बताइए कि आप किसे सही और किसे गलत मानते हैं। बाकी प्रतिक्रिया तो आप ही की रहेगी, कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।